Hello everyone, Shrimati Mohari Devi Taparia girls college के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम केमिस्ट्री क्लास में जो टॉपिक आपके डिस्कस करने वाले हैं, तो यहाँ पर अपन जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं Method Preparation of Alcohol. देखिए डियर स्टूडेंट, अपन जो प्रीवियस वीडियोस थे उन वीडियोस के अंदर अपन मेथड जो आपका अल्कोहल प्रिपरेशन का है वो अपन यहाँ पर अलग अलग टाइप से देख रहे थे। अपन ने यहाँ पर एल्कीन के द्वारा देखा, हेलो एल्केन के द्वारा देखा, आपके कार्बोनिल द्वारा देखा, आपके एसिड और एसिड के डेरिवेटिव्स द्वारा देखा। तो यहाँ पर देखिए अपन अलग अलग अभिक्रियाओं के द्वारा जो अल्कोहल बन रहा है उसके अपन हैं अलग अलग टाइम पीरियड से अपन बात कर रहे थे। आज अपन इसकी जो नेक्स्ट रिएक्शन है उससे रिलेटेड अपन यहाँ पर बात करने आए हैं। देखिए यहाँ पर आज अपन जो टॉपिक रिलेटेड बात कर रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसका नाम है बाई ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। कि जो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है उसके द्वारा अल्कोहल का फॉर्मेशन किस तरह से किया जाता है, जो प्रिपरेशन है वो अल्कोहल इसके द्वारा कैसे होती है। तो जनरली देखिए अपन यहाँ पर अगर बात करें तो RMgX का अपने को पहले से पता है कि ये इस तरह से फॉर्मूला होता है RMgX, ठीक है, जहाँ पर एल्किल मैग्नीशियम हैलाइड, इसको क्या बोलते हैं आपके एल्किल मैग्नीशियम हैलाइड। और दूसरी बात करें कि यहाँ पर जो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है उसके द्वारा किस तरह के अल्कोहल्स बनाए जाते हैं, अपन उसकी बात करें तो यहाँ पर मैं आपको एकदम से क्लियर बता दूं कि ये इतने इम्पोर्टेंट क्यों है, क्योंकि जनरली इसके द्वारा 1 डिग्री, 2 डिग्री और 3 डिग्री तीनों तरह के ही अल्कोहलों का यहाँ पर फॉर्मेशन हो रहा है। देखिए इससे पहले अपन ने जो प्रीवियस वीडियो पढ़ा था उस प्रीवियस वीडियो के अंदर अपन ने रिडक्शन देखा था आपके। तो रिडक्शन के अंदर अपन ने कहा था कि भी जनरली यहाँ पर 1 डिग्री और 2 डिग्री जो अल्कोहल है उसका फॉर्मेशन आपको देखने को। लेकिन यहाँ पर जो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है जनरली 1 डिग्री, 2 डिग्री, 3 डिग्री, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी, तीनों तरह के अल्कोहल का फॉर्मेशन हो जाता है। तो एक तो ख़ास बात इसकी ये है। दूसरा अपने को यहीं पे एक चीज़ समझनी है कि जनरली जो RMgX हैं इस पे नेगेटिव और इस पर जनरली पॉजिटिव चार्ज है वो व्यवस्थित होता है, क्योंकि धातु है, धातु को पहले से पता है कि धातु पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा रखती है। इसके अलावा अपन बात करें कि Mg है ये सेकंड वर्ग है उसके अंदर व्यवस्थित होता है तो इलेक्ट्रॉन देने की जो क्षमता है वो सबसे ज़्यादा होती है कि इलेक्ट्रॉन त्याग कर ये क्या करता है, पॉजिटिव अवस्था बना लेता है। अब बात करते हैं अपने मेन टॉपिक के बारे में। अब वापस आते हैं कि भी अपन ने दो चीज़ कही कि भी इसमें इस तरह से चार्ज व्यवस्थित होता है, दूसरी 1 डिग्री, 2 डिग्री और 3 डिग्री, तीनों तरह के अल्कोहल का इसके द्वारा फॉर्मेशन किया जाता है। अब वापस इधर देखिए क्या बताया गया कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट जनरली आपके तीन तरह से जो अभिक्रियाएं हैं वो संपन्न करेगा। एक तो आपके बाय प्रेजेंस ऑफ एयर, यानी आपकी किसकी वायु की उपस्थिति में या वायु आपने ऑक्सीकरण करवा दें उसके द्वारा भी क्या किया जाता है आपके अल्कोहल फॉर्म। ऑक्सीकरण अपने को पता है ऑक्सीजन के द्वारा होगा, तो अपन यहाँ कह सकते हैं by the presence of air या रिएक्शन विथ एयर, दोनों एक ही बात है। तो फर्स्ट तो ये है। सेकंड अपन बात करेंगे कार्बोनिल कंपाउंड्स की भी। कार्बोनिल्स जो कंपाउंड्स है, जैसे अपन ने कल ही बात की थी, नहीं अपने प्रीवियस वीडियो में अपन ये कहें कि कार्बोनिल के अंदर अपने जनरली एल्डिहाइड और कीटोन दोनों व्यवस्थित हैं। दोनों का जब ऑक्सीडेशन होता है तो ऑक्सीडेशन के द्वारा ही क्या जो कार्बोनिल है उसका ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ रिएक्शन कराई तो उसके द्वारा भी क्या किया जाता है आपके अल्कोहल का फॉर्मेशन। थर्ड बात करें आपके एथिलीन ऑक्साइड की, एथिलीन ऑक्साइड है वो भी क्या करेगी, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ अभिक्रिया करेगी और अभिक्रिया करके आपके क्या बना देगी, अल्कोहल फॉर्म कर देगी। दूसरा मैंने ऑब्लिक के अंदर इसका ही नाम है ये आपका इपोक्साइड, ठीक है। इससे रिलेटेड अपन ने पहले पढ़ रखे हैं अपने प्रीवियस वीडियो में कि इपोक्साइड क्या होती है, इपोक्साइड किस तरह से बनती है। जब अपने ईथर वाला टॉपिक आपके किया था उसके जस्ट बाद में अपन इपोक्साइड से रिलेटेड जो रिएक्शंस हैं वो पढ़ी हैं। तो अपन कह सकते हैं बाई एथिलीन ऑक्साइड और इपोक्साइड, तो इनमें से अपने को दोनों के जो अभिक्रियाएं हैं रिलेटेड अपने को यहाँ पर पढ़ना है। तो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं अपन। अब देखेंगे अपन यहाँ पर कि अलग अलग फॉर्मेशन है वो यहाँ पर देखने को मिलेगा और उसके द्वारा आपके प्रोडक्ट हैं वो बन रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए स्टार्ट करते हैं अपन फर्स्ट ऑक्सीजन के द्वारा।
कि O2 के द्वारा किस तरह से आपकी रिएक्शन की जाएगी। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या पता होना चाहिए कि आपका RMgX है, इसका अपन O2 molecule ले रहे हैं, दो अणु हैं, तो यहाँ पर भी इसमें अपन क्या लेंगे, इसके दो मॉलिक्यूल का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर देखिए क्या होगा कि ऑक्सीजन है वो क्या करेगी, इस एल्किल ग्रुप के साथ आकर जुड़ेगी। तो यहाँ पर आपका 2ROMgX इसका क्या हो जाता है, फॉर्मेशन हो जाता है। तो यहाँ तक का तो आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। अब क्या बताया गया है, यहाँ पर इसका किया जाता है हाइड्रोलाइसिस, जल अपघटन किया जाता है। यहाँ पर आपका क्या हो रहा है, हाइड्रोलाइसिस, जल अपघटन। जैसे ही हाइड्रोलाइसिस इसमें किया जाएगा तो यहाँ पर जनरली क्या बन जाता है, ROH। अब दो मॉलिक्यूल चल रहे हैं तो दो यहाँ पर, फिर 2 MgOHX। ये देखिए आपकी इसकी उपस्थिति से ये क्या हो जाती है, अभिक्रिया इस तरह से होती है। अब यहाँ पर अपन कोई प्रोडक्ट ले लेते हैं, जैसे मैं यहाँ पर ले रहा हूँ CH3 MgX O2 CH3 O MgX, दो मॉलिक्यूल, और ये आपका हाइड्रोलाइसिस प्लस हाइड्रोलाइसिस हुआ CH3OH plus. अब यहाँ पर देखिए मैं X की जगह अगर क्या लेता हूँ, अगर मैं यहाँ पर आयोडीन ले लूँ तो यहाँ पर आपका आयोडीन आ जाएगा। तो ये इस तरह से आपका प्रोसेस हो जाता है। अगर यहाँ पर अपन इसकी जगह प्रोडक्ट चेंज करें, जैसे मैं यहाँ पर क्या ले लूँ, C2H5MgI, C2H5OMgI बन जाए, और हाइड्रोलाइसिस या तो ये लिख दूँ, नहीं तो सीधा लिख दूँ, सॉरी C2H5OH, यहाँ पर आपका एथेनॉल बन गया।
तो ये थी फर्स्ट रिएक्शन जिसमें अपन ने देखा कि जो एयर है, वायु है, उसकी उपस्थिति के द्वारा जब RMgX है उसका ऑक्सीडेशन होता है तो उसके द्वारा आपका ये प्रोडक्ट बनता है। इसका वापस हाइड्रोलाइसिस कराया, हाइड्रोलाइसिस कराते ही आपका अल्कोहल फॉर्म हो जाता है। तो डियर स्टूडेंट, ये थी आपकी first reaction by the presence of air या एयर की इसकी उपस्थिति से। तो यहाँ पर अपन ने देखा कि किस तरह से आपके यहाँ पर अलग अलग जो प्रोडक्ट हैं वो इसके द्वारा बनाए जा रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पर अपन बात करें सेकंड रिएक्शन। तो देखिए सेकंड रिएक्शन के अंदर अपन बात करेंगे तो यहाँ पर सीधा आपके एक नाम दे रखा है कार्बोनिल, और कार्बोनिल का जब भी नाम आता है आपको खास कर याद रखना है कि यहाँ पर एल्डिहाइड और कीटोन दोनों के लिए क्या हो रही है, बात हो रही है। तो सेकंड स्टार्ट करते हैं अपन यहाँ पे बाय कार्बोनिल कंपाउंड। तो यहाँ पर कार्बोनिल कंपाउंड के अंदर अभी अपन ने बात की कि आपके जो प्रोडक्ट काम में आने वाला कौन सा है, एल्डिहाइड और कीटोन। फर्स्ट यहाँ पर मैं एल्डिहाइड से स्टार्ट करता हूँ, RCHO। एक तो इस तरह से लिख दें या फिर अलग से लिखाने के लिए अपन मैं इसको इस तरह से लिख दूँ, तो बात एक ही है। अब बताएं क्या बात की कि यहाँ पर इसका किसके साथ आपने वो अभिक्रिया करानी है, RMgX के साथ। जैसे ही RMgX के साथ इसकी रिएक्शन होगी तो यहाँ पर ये जो प्रोडक्ट है वो क्या करेगा, इस पर आकर अटैक करेगा। तो यहाँ पर ये बन जाता है OMgX और ये आपका H है, सॉरी ये आपका एल्किल ग्रुप है R, ये वाला, और एक एल्किल ग्रुप इसके ऊपर आ जाता है। अब वापस अपन क्या करेंगे, इसका हाइड्रोलाइसिस कराना है। देखिए जनरली यहाँ पर जितनी भी अभिक्रियाएं हैं उसको आपको हाइड्रोलाइसिस है उसकी प्रोसेस आपको ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिलेंगी। अब देखिए यहाँ पर बात करते हैं, हाइड्रोलाइसिस कराया तो ये ग्रुप इसके साथ निकल जाएगा, एक हाइड्रोजन इसके साथ व्यवस्थित हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा आपके R R HOH plus MgOH, यहाँ पर X आ गया। तो देखिए ये किस तरह का है, ये आपके 2 डिग्री एल्कोहल कह सकते हैं कि यहाँ पर आपके किसका निर्माण हुआ है, 2 डिग्री एल्कोहल के द्वारा इसका जनरली है वो फॉर्मेशन किया जाता है। इसको 1 एल्केनॉल भी बोला जा सकता है। ठीक है, अब यहाँ पर अपन इसका कोई प्रोडक्ट ले लें तो प्रोडक्ट के द्वारा भी अपन क्या कर सकते हैं, यहाँ पर इसका फॉर्मेशन। जनरली यहाँ पर अगर CH3 लिया जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर आपका क्या बन जाता है, एल्कोहल बन जाएगा। तो यहाँ पर अपन देख रहे हैं कि इस अभिक्रिया के द्वारा आपके एल्कोहल फॉर्म होता है। दूसरी बात करें आपके कीटोन के द्वारा, तो देखिए कीटोन के द्वारा आपकी 1 डिग्री जनरली नहीं बनता, यहाँ पर आपको 2 डिग्री भी देखने को मिल सकता है और 3 डिग्री भी। तो जनरली अपने को 3 डिग्री यहाँ पर खासकर है वो कीटोन के द्वारा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर अपन देखिए, मैं इसको इस तरह से लिख दूँ MgX, कि एक पे पॉजिटिव एक पे negative charge, plus C double bond O R dash. ठीक है, तो ये क्या करेगा, ये इस पर अटैक करेगा और ये इस पर अटैक करेगा। तो आपका किस तरह का फॉर्मेशन हो जाएगा, R C R O M G X, ये R R double dash. ठीक है, अब क्या करेंगे, वापिस हाइड्रोलाइसिस, तो अपन ने हाइड्रोलाइसिस करा दिया। तो जैसे ही हाइड्रोलाइसिस होता है ये आपका इसके साथ और ये उस, तो यहाँ पर किस तरह का बने, R C R dash R double dash और OH। तो ये आपका 3 डिग्री एल्कोहल तैयार हो जाता है और यहाँ पर आपका साथ में बन जाता है MgOHX। तो यहाँ पर ये प्रोडक्ट फॉर्म हो जाता है। तो डियर स्टूडेंट, ये था आपके first aldehyde and then ketone. देखिए मैं कीटोन के द्वारा यहाँ पर अगर प्रोडक्ट फॉर्मेशन करता हूँ तो यहाँ पर देखिए CH3 MgI plus CH3 C double bond O CH3। तो यहाँ पर अपन बात करें CH3 C CH3। अब देखिए तीनों एक जैसे, कहीं पे भी लिखें कोई ज़्यादा अंतर नहीं आता। आपको क्या करा दिया, जल अपघटन। तो यहाँ पर CH3 C CH3 CH3 and OH। तो ये आपका क्या बन जाता है, 3 डिग्री अल्कोहल। तो ये था dear student by carbonyl compound, जिसमें अपन ने एल्डिहाइड और कीटोन के द्वारा RMgX की रिएक्शन करा के आपके अलग अलग तरीके के जो अल्कोहल है उनका यहाँ पर अपन ने फॉर्मेशन देखा। नेक्स्ट यहाँ पर अपन बात करते हैं बाई एथिलीन ऑक्साइड और इपॉक्साइड। तो यहाँ पर अपन बात करें इपॉक्साइड के अंदर भी, तो आपको खासकर यहाँ पर भी वही चीज़ ध्यान में रखनी है कि जनरली जो रिंग है, क्योंकि यहाँ पर इपॉक्साइड क्या होती है, आपके दो कार्बन युक्त जो ईथर वाली रिंग कह दें, उसी तरह से क्या होता है आपका यहाँ पर जो है व्यवस्था आपको देखने को मिलेगी। तो अपन बात करते हैं बाई एथिलीन ऑक्साइड। अब देखिए एथिलीन ऑक्साइड के अंदर आपको जो चीज़ें ध्यान में रखनी है, पहला तो आपको इस तरह का प्रोडक्ट आप दिमाग में बिठाएं कि अपने को क्या लिखना है, इसमें इस तरह से लिखना है, ठीक है। प्लस अब इपॉक्साइड रिंग है CH2 CH2, ये इस तरह से। तो ये आपके क्या है, जनरली इपॉक्साइड रिंग है। अब यहाँ पर ये वाला तो अटैक करेगा इस कार्बन पे, ठीक है, जिससे क्या होगी, ये रिंग ब्रेक हो जाएगी, और ये वाला अटैक करेगा इस ऑक्सीजन पे। तो जैसे ही अटैक होता है तो यहाँ पर अपन क्या देखेंगे कि यहाँ पर मैं इसको यहाँ पर लिख रहा हूँ, ठीक है, CH2 OMgX। तो यहाँ पर क्या बन जाता है, अब इसका अपन वापस क्या कराते हैं, इसका हाइड्रोलाइसिस कराते हैं। तो यहाँ पर करा दिया अपन ने इसका हाइड्रोलाइसिस। तो जैसे ही हाइड्रोलाइसिस होगा ये यहाँ से ब्रेक होगी और अल्कोहल बन जाएगा और उसके साथ OH निकल जाएगा। तो किस तरह से होगी, CH2 R CH2 OH। तो ये आपके, ठीक है, 1 डिग्री एल्कोहल की R CH2 CH2 OH और बाकी आपका MgOH X बन जाता है। अब यहाँ पर मैं प्रोडक्ट काम में लेकर बताऊँ तो यहाँ पर मैं लेता हूँ CH3 MgI। मैं इसको काम में लेकर इस इपॉक्साइड रिंग पर आपकी रिएक्शन कराता हूँ। तो यहाँ पर ध्यान ये रखना है CH3 CH2 OMG X, hydrolysis हुआ, हाइड्रोलाइसिस होते ही यहाँ पर आपका CH3 CH2 CH2 OH plus MgX OH। देखिए यहाँ पर X की जगह अपन ने I ले लिया है तो यहाँ पर आप I attach कर देंगे। तो यहाँ पर इस तरह से आपका जो इपॉक्साइड रिंग है उसके द्वारा क्या कर दिया जाएगा, आपके एल्कोहल का फॉर्मेशन किया जाता है। और ये जो फॉर्मेशन अपन पढ़ रहे हैं, जनरली आपने पहले भी जब अपने इपॉक्साइड की जो रिएक्शन पढ़ी थी उसमें अपन ने ये देख रखा था कि किस तरह से ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है वो इपॉक्साइड रिंग है उसको ओपन करने में है बहुत ज़्यादा आसानी से इसके साथ रिएक्शन करता है और रिएक्शन करके आपके अलग अलग प्रोडक्ट फॉर्मेशन करता है। जहाँ तक अपन यहाँ पर बात करें तो अपन यहाँ पर किसके लिए देखिए कि इपॉक्साइड रिंग है वो आपके एल्कोहल का फॉर्मेशन करती है। तो होप you dear student आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इससे रिलेटेड notes बनाते रहें। और इस वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।